रामनों में की आप सब को देश को बहुत बहुत शुब कामना है ये चुनाव विचारधारा का चुनाव है एक तरफ आरेसेस और बीजेपी जो समविधान है लोकतंत्रिक सिस्टम है उसको खतम करने की कोशिश कर रही है और दूसरी तरफ इंडिया गटबंदन, कॉंग्रिस पार्टी समविधान को, लोकतंत्र को डिफेंड करने की कोशिश कर रही है उसकी रक्षा कर रही है चुनाव में दो तीन बड़े मुद्दे हैं, सबसे बड़ा बेरोजगारी, दूसरे नंबर पर महंगाई, भागीदारी, मगर BJP 24 घंटा, distraction करने में लगी रहती है, कभी प्रधान मंत्री समुदर के नीचे चले जाते हैं, कभी आस्मान में सी प्लेन पे चले जाते हैं, मगर जो मुद्दे हैं, उनके बारे में न प्रधान मंत्री न बीजेपी बात करती है, कुछ दिन पहले, प्रधान मंत्री ने ANIA को बहुत लंबा इंटर्व्यू दिया, scripted था, मगर flop show था, प्रधान मंत्री जी ने उसमें electoral bonds समझाने की कोशिश की, प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि, electoral bonds का system transparency के लिए लाया गया, राजनेती को साफ करने के लिए लाया गया, अगर ये सच है, तो उस system को Supreme Court ने रद क्यूं किया, और दूसरी बात, अगर आप transparency लाना चाहते थे, तो जिन लोगों ने आपको पैसा दिया, BJP को पैसा दिया, हजारों करोर रुपए दिये, उनका नाम आपने क्यूं छुपाया था, और जिन तारीकों पे उन्होंने आपको पैसा दिया, उसको आपने क्यूं छुपाया था, पता लगता है, हजारों करोर रुपए का contract किसी company को मिलता है, उसके एकदम बाद, वो company BJP को पैसा देती है, CBI की inquiry होती है, ED की inquiry होती है किसी company पर, शुरू होती है, उसके 10-15 दिन बाद, company, क्रोरों रुपए BJP को देती है, और फिर CBI की inquiry, ED की inquiry बंद हो जाती है, सडक पे इसको extortion कहते हैं, extortion कहते हैं सडक पे, तो ये जो है, electoral bonds का जो scheme है, ये दुनिया का सबसे बड़ा, extortion का scheme है, हिंदुस्तान के सारे के सारे businessmen, इस बात को समझते हैं, जानते हैं, और प्रधान मंत्री जितनी भी सफाई देना चाहें, कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, क्योंकि पूरा देश जानता है, कि प्रधान मंत्री ब्रश्टचार के champion है, क्योंकि ओूरा देश जानता है,